नमस्कार, मैं गोविंद जोशी, आप लोग देख रहे हैं jarp मीडिया। आज हम लोग आए हैं नई दिल्ली के करोल बाग में और यहाँ पर आज हम लोगों से जानेंगे मीनाक्षी लेखी जी के काम के बारे में। मीनाक्षी लेखी यहाँ से दो बार की सांसद रह चुकी हैं और इस सीट से, नई दिल्ली सीट से दो बार सांसद रह चुकी हैं और अब उनका पट, पत्ता काट दिया है, उनका टिकट भारतीय जनता पार्टी ने काट दिया है और उनकी जगह जो जिस उम्मीदवार को भारतीय जनता पार्टी ने चयनित किया है उनका नाम है बांसुरी स्वराज। बांसुरी स्वराज पेशे से वकील हैं और सुप्रीम कोर्ट में पंद्रह साल से वकालत कर रही हैं और पिछले साल ही भारतीय जनता पार्टी के बीजेपी लॉ सेल की मेंबर भी रह चुकी हैं वो। और उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि सुषमा स्वराज ने जिस तरीके से काम किया है, लोगों को ये उम्मीद भी है कि बांसुरी स्वराज जी भी अगर जीतती हैं तो वो इस तरीके का काम करेंगी। बात करें मीनाक्षी लेखी के पॉलिटिकल करियर के बारे में तो मीनाक्षी लेखी जी ने 2010 में अपने पॉलिटिक्स की शुरुआत करी थी। 2010 में छोटे कार्यकर्ता के तौर पर उन्होंने अपनी शुरुआत करी। 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने उनको नई दिल्ली लोकसभा सीट से चयनित किया और नई दिल्ली लोकसभा सीट से उन्होंने कांग्रेस के उम्मीदवार रहे अजय माकन को बड़े अंतर से हरा दिया था। मीनाक्षी लेखी के बयान भी चर्चे चर्चे में आते हैं। उन्होंने तीन तलाक के ऊपर जो बयान दिए थे काफ़ी चर्चे में रहे, काफ़ी बयान उनके उछले और लोगों को उन बयानों के वजह से मीनाक्षी लेखी के चेहरे के बारे में पता चला। मीनाक्षी लेखी जी 2019 में भी लोकसभा सीट से खड़ी हुई और उन्होंने लोकसभा से अजय माकन को दोबारा कांग्रेस के उम्मीदवार को हरा दिया। और बात करें बांसुरी स्वराज जी के बारे में, बांसुरी स्वराज भी एक नई चेहरा है, बीजेपी का नया चेहरा है, नया उम्मीदवार है। लोगों की उनसे क्या उम्मीद रहेंगी, लोग क्या उम्मीद करते हैं उनसे, ये सबको जानने के लिए आज हम लोग दिल्ली के करोल बाग में आए हैं। चलिए देखते हैं लोगों का क्या राय है। मैम, आप ये बताइए, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अभी दिल्ली के लिए सात सीटें, जो दिल्ली की सात सीटें हैं, वहाँ पर पाँच सीटों का अनाउंस हो गया है नाम और नई दिल्ली की तरफ से मीनाक्षी लेखी जी का नाम काट दिया है और उनकी जगह बांसुरी स्वराज जी को टिकट दिया गया है। तो इस पर आपका क्या बोलना है और मीनाक्षी लेखी जी का काम किस तरीके से रहा है, आप उसको क्या रेट करना चाहेंगी?
देखिए, मैंने ना जितनी भी जानकारी ली है ना यहाँ पे रह के, मुझे मीनाक्षी लेखी जी का जो काम किया था उन्होंने, कई लोग कहते हैं कुछ काम किए कुछ काम नहीं किए। जैसे कई जगह कह देते हैं जी मीनाक्षी लेखी जी यहाँ नहीं आई हैं, कई जगह कहते हैं कि जी मीनाक्षी लेखी आई हैं। और कुछ काम देखो, हम अगर हम जनता को पसंद करते हैं, जन, जनता ही हमें उठाती है, टिकट जनता के कारण ही मिलता है। अगर हम काम करते हैं एक बार अच्छा काम करते हैं, जैसे हमारे मोदी जी कर रहे हैं, मोदी जी दोबारा आएंगे, क्यों? क्योंकि मोदी जी काम कर रहे हैं, काम दिखता है, नज़र आता है। और जनता को नज़र नहीं आता, जनता की समस्या तो जनता ही जानती है, जनता ही उठाती है और जनता ही गिराती है। और अब बांसुरी स्वराज जी को मिला है, सुषमा स्वराज जी ने काम बहुत बेहतरीन किया हुआ था। सुषमा स्वराज जी का नाम बहुत है, उनके नाम से सब जानते हैं। अब देखते हैं बांसुरी स्वराज जी आई हैं, जनता में उतरी हैं, तो उनको कितना कितना मान सम्मान मिलता है, क्योंकि काम से ही मिलता है। आप काम करेंगे आपको दोबारा बुलाएंगे, काम नहीं करेंगे तो नहीं बुलाएंगे लोग। बस काम के ऊपर ही है सारा कुछ।
क्या मेन मुद्दे हो सकते हैं यहाँ पर जिस पर बांसुरी स्वराज जी गौर फरमा सकती हैं?
बहुत मेन मुद्दे हैं। देखो, लेडी महिलाओं की समस्या है वो दूर कर सकती हैं। जैसे गली में आते हैं हमारे कई, हर एक महिला की अलग अलग परेशानी होती है। मैं हूँ, मेरी अलग परेशानी होगी, किसी और की, किसी और की कोई दिक्कत होगी, वो बोल तो सकती हैं। अगर जब तक महिलाएं बीच में आएंगी नहीं, बात नहीं करेंगी, तो कैसे जनता तक बात पहुंचेगी? उनको आए हैं, उनको टिकट मिली है, मान सम्मान मिला है, मोदी जी ने कुछ सोच के और कुछ मिल, कुछ जनता ने सोच के उनको टिकट मिली है ना। तो अगर वो बीच में उतर गई, उन्होंने काम अच्छा किया, तो अगले दस पंद्रह साल तक वो कहीं नहीं जाएंगी।
तो आपका कहने का मतलब ये है कि महिला कैंडिडेट हैं तो महिलाओं की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकती हैं।
बिल्कुल सॉल्व करनी चाहिए, तो मैं बिल्कुल कहती हूँ। महिलाओं की क्यों, पुरुषों की भी कोई परेशानी होती है, पुरुषों का भी काम होते हैं, बहुत से काम जो रुके होते हैं पुरुषों के भी काम होने चाहिए। काम का मतलब सब जनता का काम होना है, कोई घर का काम नहीं करा रहा, कोई घर के काम नहीं, जनता के काम होने हैं। आपका भी कोई काम हो सकता है, अगर वो करवाती हैं तो बहुत वेल एंड गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। और यही आगे जो जो हम करते हैं वही आगे जाता है और उससे ही हमारे को जनता उठाती है।
उसने काम करा ही नहीं है, और ना आगे यहाँ पे कोई देखा, कोई मर रहा गिर रहा, कैसे सड़ाव देख रहे हो आप, उसने आगे झांका नहीं आज तक।
अच्छा, लोगों से मिलना जुलना उनका नहीं है यहाँ के लोगों से।
यहाँ के लोगों से कोई मिलना नहीं, कोई जुलना नहीं, ना आती है ना देखती है। जैसे मैं जीतती हूँ वहाँ आने से चाहिए, आदमी की समस्या तो पूछनी चाहिए, उसका कोई आना जाना नहीं।
भैया जी आप क्या बोलना चाहेंगे?
भैया जी मैं तो ये बोलना चाहूँगा, जब से इनको टिकट मिला था यहाँ पे संसद रही वो, और रहने के बाद कोई काम नहीं किया, जैसे हमारे बड़े भैया बोले वेद प्रकाश जी मिस्टर, और उसके बाद जो कोई काम नहीं, बिजली की यहाँ पे इतनी वो है कि बेमानी ज़्यादा है बिजली की। बिजली की रिपोर्ट कंप्लेंट लेके भी जाते थे, कोई सुनाई नहीं। यहाँ बिजली के बिल बहुत ज़्यादा डबल भेज रहा, और पानी के बिल इतने भेजते हैं, कुछ कहने की इतनी इतना वो नहीं है बिल्कुल भी। बिजली की बहुत समस्या है यहाँ पे, बिल दुगने तिगने भेजते हैं, लोगों को रोटी खाने को नहीं। ए,
पार्टी मोदी जी की हो या केजरीवाल जी हो, मेरा मतलब ये है पब्लिक परेशान होएगी दोनों से, तो अपना दुख तो उनके पास बोलेगी सर, ठीक है ना। मोदी जी बुरे हैं ना केजरीवाल जी बुरे हैं, बुरा बुरा जो एक काम होता है कार्य है जैसे, ठीक है। दिल्ली के जो लोग हैं वो केजरीवाल जी को लाइक कर रहे हैं, बिजली पानी वो फ्री कह रहे हैं, लेकिन नहीं है।
अभी देखो उन्होंने क्या कहा, केजरीवाल जी ने अभी दस दस हज़ार रुपये सात महीने का बिल आया है। गरीब आदमी ये बीस हज़ार रुपये पेंशन है, सोलह सोलह सौ, सोलह हज़ार होगी इसकी, ग्रुप डी का बंदा है। तो ये जब वो दस हज़ार उसमें से बिल दे देगा पानी का, कह तो रहे हैं वो फ्री है, और सात आठ महीने का इकट्ठा इन पे लोड पड़ेगा, लोड पड़ेगा तो ये तो भर नहीं पाएंगे, समझना, ठीक है। अब वो केजरीवाल जी कह रहे हैं हम चेक कराएंगे जी आपका बिल कि सही है या गलत है क्या है। भाई वो तो तुमने जब फ्री किया है, या तो हर महीने बिल भेजो, गरीब आदमी भर दे।
कौन मर रहा है, कौन गिर रहा है, क्या खड्डा हो रहा है, क्या खड्डा नहीं हो रहा है, गंदा पानी कितना आ रहा है सीवरों का। लोग बाग पी पी के लाखों रुपया डॉक्टरों के भर दिया, पौने तीन लाख रुपया तो मैं भरे बैठा हूँ।
तो मेन दिक्कत आपकी सीवर वगैरह की है।
मेन दिक्कत सारी चीज़ की है जी।
और कौन कौन सी दिक्कतें हैं आप हाईलाइट करेंगे?
हाई रेट भैया मैं क्या करूँ, वो आए तो उसके आगे करूँ, आपके आगे क्या करूँ, समझ गए। बताना आपको चौहान साहब सारा मालूम है किस चीज़ की। सबने कहा था एक हमारी कॉलोनी सबसे बड़ी तो मरा हुआ सांप डाला हुआ है, यहाँ आ रहा है ढाई सौ रुपये का बिल, वहाँ आ रहा है छः हज़ार का बिल। कितनी बड़ी समस्या है
बिजली बिजली के बिल की समस्या ज़्यादा।
बिल की, बहुत ज़बरदस्त समस्या है, दस दस हज़ार रुपये। किसी के घर में कोई सिलाई मशीन ही दिखा दो चलो।
हमारे एरिए में अच्छा काम करा रखा है, बस पार्क थोड़े साफ़ वाफ हो जाए।
पार्क साफ होने,
पार्क में बैठने के लिए झूले वूले लग जाए बच्चों के। कुछ तो होता नहीं, ना ही कोई धर्मशाला है यहाँ पे शादी ब्याह करते हैं हम। हमारे कोई धर्मशाला भी नहीं है यहाँ पर, बच्चों की शादी करते हैं तो बहुत परेशान होते हैं। छोटे छोटे घर हैं हमारे, एक धर्मशाला बननी चाहिए यहाँ पर।
यहाँ पे उसने काम करा ही नहीं है। इलेक्शन जीतने के बाद दोबारा मुड़ के नहीं आई है वो। तो टिकट तो कटना था उसका, दोबारा जीत के आई नहीं है एरिया में।
लोगों से कनेक्टिविटी नहीं है।
कनेक्टिविटी दोबारा मुड़ के नहीं आई। कोई काम के लिए बोलता तो काम ही नहीं करते थे वो लोग। तो टिकट तो उसका कटना ही था।
तो भारतीय जनता पार्टी ने जो नए उम्मीदवार का चेहरा घोषित करा है, उनके ऊपर क्या बोलना चाहेंगे आप, बांसुरी स्वराज जी के ऊपर?
वो यहाँ से मुश्किल ही जीतेगी क्योंकि कैंडिडेट तो अच्छा खड़ा करा है, लेकिन पहले ही इनके एक कैंडिडेट ने काम नहीं करा दस साल, तो तीसरा कैंडिडेट कहाँ से जीत जाएगा? जब दो एक कैंडिडेट ने दो बार काम नहीं करा तो तीसरा कैंडिडेट कहाँ से जीत जाएगा? ये बात आपको ही पता है। अब कोई नया चेहरा आया तो हार गई है।
सर काम तो उन्होंने थोड़े बहुत अच्छे किए हुए हैं पहले बीजेपी ने, और बीजेपी जो है अभी पूर्ण रूप से दिल्ली में है नहीं, लेकिन उसके बावजूद ये लोग काम कर रहे हैं। लेकिन पब्लिक में थोड़ी सी नाराज़गी भी है इनको लेके, कहीं कहीं ये लोग है ना दिखाई नहीं देते। जैसे इनसे मिलना हो तो सीधा इनसे मुलाकात नहीं होती मीनाक्षी जी से। कई बार हुआ हमारे लोगों के साथ ऐसा। हाँ, और मैं यहाँ सतनगर करोल बाग का निवासी हूँ, तो मेरी इनसे जो बांसुरी स्वराज जी जो हैं इनसे भी यही उम्मीदें लगी हुई हैं कि अभी जो जैसे इनकी माता जी काम किया है उन्होंने बहुत अच्छा, तो बीजेपी से भी मुझे बहुत उम्मीदें हैं और बांसुरी स्वराज जी उन उम्मीदों पर खरी उतरेंगी।
तो हम पब्लिक की तो हमारी यही डिमांड है कि जो।
तो
हाँ बहुत अच्छा है। वो चेंजिंग होनी चाहिए।
अच्छा, चेंजिंग होनी चाहिए आप।
चेंजिंग होनी चाहिए, चाहे कोई पोस्ट पर कोई क्यों नहीं हो, चेंज होना ज़रूरी है। यंग है, ये काम करेंगे, पब्लिक का सेवा करेंगे। बोलने वाले वक्ता आदमी चाहिए। नेता का नाम होता है बोलना, वक्तव्य देना, ये तो ठीक है, इनके लिए तो सब समर्थन है।
तो मीनाक्षी लेखी जी ने यहाँ के जो जनरल जो बेसिक मुद्दे हैं वो क्या उन पर काम किया है, आप क्या बोलना चाहेंगे उस पर?
काम वो भी किए हैं, ऐसी बात तो नहीं नहीं किए हैं, काम किए हैं, मगर पूरा संपन्न काम तो नहीं हो पाया।
तो आज हम लोगों ने करोल बाग के लोगों के ओपिनियंस जाने, किस तरीके का उनका ओपिनियन है मीनाक्षी लेखी जी के बारे में और बांसुरी स्वराज जो कि नई उम्मीदवार हैं उनके बारे में क्या लोग सोचते हैं, क्या यहाँ की समस्याएं हैं, इसके बारे में हमने लोगों से बात करी और क्या समस्याएं जो लोग बोल रहे हैं, क्या वो जो नई कैंडिडेट हैं भारतीय जनता पार्टी की वो उस पर सुधार कर पाएंगी कि नहीं कर पाएंगी, उस पर काम कर पाएंगी कि नहीं कर पाएंगी, ये तो लोगों को काफ़ी उम्मीदें लगा के बैठे हैं लोग। तो इस तरीके की तमाम पॉलिटिकल ग्राउंड रिपोर्ट्स देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। कैमरामैन तनिष्क के साथ मैं गोविंद, jarp मीडिया, नोएडा।